नमस्ते दोस्तों आज हम बनाएंगे नबमी के लिए प्रसाद सबसे पहले हम चने को बोल कर लेंगे इसी में हम डालेंगे चार-पांच आलू ताकि चने और आलू एक साथ बोल हो जाए मैं चने को बोल करते टाइम थोरा सा नमक डाल रहे हूं ताकि चने में नमक का टेश्ट आ जाए जब तक हमारे चने बोल हो रहे है तब तक हम आठा लगा लेंगे झाल यार बोल डाल तक हमारे चने का हम दोल करते ले पाल लेंगे इसे प्कलब बोल श्बल पाल करते लेंगे जा से डाल पांपक्ट हमारी आटा लग चुका है अब हम इसमें से छोटी छोटी लोई तोर लेंगे पूरी के लिए इसमें नहीं तो मैंने तेल का इस्तिमाल किया है और नहीं तो गी का आप चाहे तो तेल ये गी का इस्तिमाल कर सकते हैं और अगर कभी आपका आटा टाइट लग जाते हैं तो आप उसे 10 मिनिट के लिए रेष्ट के लिए छोड़ दें तो आटा थोरा सौप्ट हो जाएगा मैं यहां पर पूरी को भेलने के लिए आटे का इस्तिमाल कर रहे हो आप चाहे तो तो तेल ये घी का इस्तिमाल कर सकते हैं इसी तरह हम सारे पूरी को भेल लेंगे हमारे फ्राइपन करम हो चुक है अब हम इसमें डालेंगे घी मैं यहां पर एक चमस घी डाल रहे हो पहले हम ड्राइपोर्स को भून लेंगे बदाम काजू हमारे काजू और बदाम हलका सफ्राई हो चुक है अब हम इसमें डालेंगे किस्मिस किस्मिस हम सबसे लाश्ट में डाल रहे हैं क्योंकि यह बहुत जल्दी हो जाता है गिसीवी नारियल आप इसमें से जो भी ड्राइपोर्स नहीं खाते हैं उससे स्कीप कर दें हमारे ड्राइपोर्स भून चुके हैं अब हम इने उतार लेंगे अब हम इसी फ्राइपेड में डालेंगे गी घी को मेल्टोने देते हैं हमारे घी गरम हो गई है अब हम इसमें डालेंगे सूजी गैस को दिमी आज पर रखेंगे सूजी को लगातर चलाते रहेंगे अगर आपको घी कम लग रही है तो आप अपने अबशक्ते के उन्हें सर और घी डाल सकते हैं हमारे सूजी भून चुकी है अब हम इसमें डालेंगे पानी पानी को बॉयलोने देंगे आप अब हम इसमें डालेंगे चीनी चीनी यह आपने अविशक्त करश्चत डालें मिक्स कल देंगे चीनी मिक्स हो चुकी है, अब हम इसमें डालेंगे इलाइची, मैं यहां पर कुटी हुए इलाइची का इस्तेमाल कर रहे हूँ, आप चाहे तो इलाइची पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, अब हम सुजी को चार मिनीट के लिए डग देंगे, चार मिनीट हो गई है, अब हम धकन को अटा लेंगे, आप देख सकते हैं हमारे सुजी बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे ड्राइफोर्स, तयार है हमारे सुजी के लोग, अब हम इने उतार लेंगे, हमारे कुकर के सिटी निकल चुक है, अब हम धकन को अटा कर देख लेंगे, पहले हम आलू को देखेंगे, आलू पक चुका है, चना भी पक चुका है, अगर कभी आपका चना नहीं पकता है, तो आप उसे दो-चार सीटी और लगा सकते हैं, अब हम बनाएंगे सुखे चनी की सबजी, मैं यहां पर मुमफली के तेल का इस्तेमाल कर रहे हूं, आप चाय तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जीरा, कुटी वी हद्रब, अगली हुई चना, मिक्स कर लेंगे, स्वादनुसर नमक, हल्दी एक चोथाई, लाल मिर्च पावडर एक चोथाई, जीरा पावडर एक चोथाई, अच्छी से, इसमें से आप जो भी मसाला नहीं डालना चाते हैं, उसे स्कीप कर सकते हैं, तयार है हमारे काले चने की सबजी, अब हम इसे उतार लेंगे, अब हम बनाएंगे अलो की सबजी, हमारा फ्राइपिन गराम हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे तेल, मैं इसमें मुमफली का तेल का इस्तिमाल करी हूँ, आप चाय तो गी का इस्तिमाल कर सकते हैं, जीर गिसीवी अद्रक, आलू, आलू को मैंने हत्म से तोड़ लिया है, आप चाहे तो चक्तु से काट सकते हैं, स्वाद अनुसर नमा, लाल मिर्च पाउडर, अल्दी पाउडर एक चोथाई, जीरा पाउडर एक चोथाई, पिस कर लेंगे, आलू को हम दो मिनिट के लिए फ्राई कर लेंगे, हमारे आलू बून चुके, अब हम इसमें डालेंगे, पानी, आप इसमें से जो भी मसला नहीं खाते हैं, उसे स्किप कर दे, तैयार है हमारी आलू की सब्जी, अब हम इसे भी उतार लेंगे, अब हम पूरी को तल लेंगे, मैंने पहले से ही कड़ाई को गेस पर रख दिया था, हमारे तेल गरम हो चुका है, तेल से दोवा निकल रहा है, अब हम इसमें डालेंगे पूरी, पूरी को तलते टाइम अब हम पूरी को पलट देंगे, तक यह दूसरी तरफ से भी हो जाए, हमारे पूरी हो चुके है, अब हम इसे उतार लेंगे, करले नहा हैं, अब हम हम अपष्ट, इसे हुदार्म यह चासल करना अब गलब देल, क्वपशन जाए यह तर रहा है, टाईढ पूरी तरह यहां, पूरी ड्टोस्त, वाल जाशों जाऍवन झारक्श बावन एंगे, अब हो फ cliche मैंगे, यह दोस्तों टारक्फ, थारक् Obviouslyन gettin exact तैयार है हमारे मातारानी की ठाली अगर आपको यह रेसेप अच्छी लेगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलना